हलो और वेलकम टू फिल्मी बीट दोस्तों आपकी फेवरिट शो मोलकी में काफी ट्विस्ट और टर्न्स आ रहे हैं आने वाले एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि मुखी जी अपनी पूर्वी को उसकी यादाश वापस लाने के लिए एक नया प्लान बनाने वाले हैं जहाँ पर वो पूर्वी और दक्ष को लेकर जाएंगे रिवाडी और इसके लिए उन्होंने पूरी तरहां से कर ली है प्लानिग जी हाँ वो पहुँच जाते हैं दक्ष के घर दिल ली और वहाँ पर वो जाकर बताते हैं उनकी शादी का नया प्लान वैसे तो नानी जी बिलकुल नहीं चाहती है कि दक्ष रिवाडी में जाकर शादी करें वैल ये प्लान मुखी जी ने खुद प्रपोस किया है दक्ष को दक्ष से कहा है कि आपके लिए रिवाडी एक अच्छी डेस्नेशन वेडिंग साबित होगी मैं आपके लिए सारे इंतिजाम करूँगा जहां पर आपकी और ध्वनी की शादी होगी और काफी धूमधाम तरीके से हम उसकी पूरी तैयारी करेंगे वैल इसके पीछे मुखी जी का प्लान है पूर्वी को उसकी यादाश वापस दिलाना ताकि किसी भी तरह दक्ष के साथ उसकी शादी रुख सके वैल इसके लिए वो पूरी तरह से प्रिपेर हैं और वो दिल्ली पहुँशते हैं जहां पर आप देखेंगे कि वो किस तरह से एक रोमैंटिक मुवमेंट भी सामने आता है जिसमें पूर्वी मुखी जी की बाहू में होती है और ये मुवमेंट कैप्चर करने वाला होता है वैल अब आने वाले पसोड में कई सारे ग्लिम्स आपको देखने को मिलेंगे जहां पर आपको ऐसा लगेगा कि अब पूर्वी की आदाश वापस आने ही वाली है लेकिन इस शो में ट्विस्ट तो चलते ही रहेंगे फिलाल आपको ये वीडियो कैसी लगी है हमें कमेंट के जरीए बताईएगा पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा चानल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आई दोनोग फोगे तो हिट बल इकन